नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव की घोषणा अप्रैल मई के बीच। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की सरकार ने अप्रैल मई के बीच हर हाल में पंचायत चुनाव संपन्न कराने की योजना बना रखी है। चार चरणों में चुनाव कराए जाएंगे, इसकी रूपरेखा बनकर तैयार है। शनिवार को होली का आखिरी दिन है। इसके बाद 25 मार्च को Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र भी संपन्न हो जाएगा। इसके दूसरे दिन Jharkhand पंचायत चुनाव की औपचारिक घोषणा संभावित है। बता दें, राज्य सरकार ने अपनी ओर से इसके लिए तमाम तैयारियां पूरी कर ली है। चुनाव की घोषणा के साथ ही पूरे राज्य में आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू हो जाएगा। Jharkhand बोर्ड परीक्षार्थी हो जाए होशियार, 24 को Jharkhand बंद का ऐलान। Jharkhand में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा इस वर्ष 24 मार्च 2022 से शुरू हो रही है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इसके लिए समय सारणी पहले ही जारी कर चुकी है। जैक के चेयरमैन ने तो यह भी कह दिया है कि 30 जून से पहले परीक्षा परिणामों की घोषणा भी कर दी जाएगी, लेकिन परीक्षार्थियों के लिए नई मुसीबत अब सामने आ गई है। बता दें, कई राजनीतिक संगठनों की ओर से 24 मार्च को ही Jharkhand बंद की अपील कर दी गई है। यह बंद पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण लागू करने की मांग को लेकर बुलाई गई है। बड़ी संख्या में ग्रामीण इस बंद को लेकर सड़क पर उतर सकते हैं। ऐसे में यातायात सेवाएं Jharkhand के सभी जिलों में बाधित हो सकती है। इससे परीक्षार्थियों की परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने में परेशानी हो सकती है। बता दें, परीक्षार्थियों को अभी से ही इसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। सरकार की ओर से अभी तक इस बंद के बारे में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। धनबाद में होली में दो समुदाय आमने सामने, पुलिस पर हमला। Jharkhand के धनबाद जिले के तोपचांची थाना क्षेत्र के श्रीरामपुर गांव में होली को लेकर दो समुदायों के बीच तनाव अभी भी कायम है। एक समुदाय विशेष द्वारा पुलिस पदाधिकारी पर हमला भी कर दिया गया था, जिसमें वह चोटिल हो गई थी। पदाधिकारी अभी भी गांव में कैंप कर रहे हैं। गांव में बाहर से आने या यहां से बाहर जाने वाले पर पुलिस नजर रख रही है। बता दें, तोपचांची थाना क्षेत्र के श्रीरामपुर गांव में शुक्रवार को एक विशेष समुदाय के द्वारा होली की टोली का रास्ता रोक के जाने को लेकर दो समुदाय के लोग आमने सामने हो गए थे। चार चरण में पंचायत प्रतिनिधियों का चुनाव कराने की तैयारी। Jharkhand कैबिनेट में लिए गए फैसले के अनुसार प्रदेश में चार चरणों में चुनाव कराने की तैयारी है। इतना ही नहीं, ईवीएम की जगह इस बार बैलेट से चुनाव कराए जाएंगे। बड़ी संख्या में बैलेट बॉक्स उत्तर प्रदेश से मंगाए जा रहे हैं। इनकी डेटिंग पेंटिंग चंद दिनों बाद शुरू हो जाएगी। Jharkhand सरकार के पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम की माने तो चुनाव के एक माह पूर्व तारीखों की घोषणा की जाएगी। तैयारियां पूरी कर ली गई है। इधर चुनाव आयोग भी अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षण आदि दिलाने का कार्य पूरा कर चुका है। बहरहाल सरकारी सूत्रों की माने तो पंचायत चुनाव की तारीखों के ऐलान की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। 25 मार्च के बाद किसी भी दिन गांव की सरकार गठन के लिए तिथि घोषणा कर दी जाएगी।
सीबीएसई बारहवीं टर्म वन रिजल्ट। सीबीएसई बोर्ड बारहवीं कक्षा टर्म वन के परिणाम में देरी पर छात्र भड़क रहे हैं। सोशल मीडिया साइट ट्वीट पर बारहवीं के अंकों की मांग कर रहे छात्रों ने सीबीएसई और मोदी सरकार की खूब खबर ली है। बता दें, छात्र सीबीएसई और केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को टैग कर अपनी चिंता और गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। इस बीच सीबीएसई ने टर्म टू परीक्षा के लिए डेटशीट जारी कर दिया है। माना जा रहा है कि सीबीएसई बोर्ड कक्षा दस के परिणामों की तरह सीबीएसई कक्षा बारहवीं टर्म वन परीक्षा का रिजल्ट केवल स्कूलों के साथ साझा करेगा, न कि आधिकारिक वेबसाइट पर। Ranchi में आईजी आवास पर होली मना रहे पुलिस जवानों पर मधुमक्खियों का हमला। होली की मस्ती के बीच मधुमक्खियों ने भी हुड़दंग मचाया है। बता दें, Ranchi के आईजी आवास में होली मना रहे पुलिसकर्मियों पर अचानक मधुमक्खियों ने हमला कर दिया। इससे कई पुलिसकर्मी डंक के शिकार हो गए। वहां अफरा तफरी मच गई। दरअसल Jharkhand पुलिस एसोसिएशन के पुलिसकर्मियों और कई पदाधिकारियों आईजी आवास में शनिवार को होली मना रहे थे। सभी नाच गान और रंग लगाने में व्यस्त थे। इस बीच अचानक मधुमक्खियों ने उन पुलिसकर्मियों पर हमला कर दिया। मधुमक्खियों के हमले के बाद पुलिसकर्मियों को इधर उधर भागना पड़ा। कोई बंद कमरे में, कोई वाहनों में घुसकर तो कोई आईजी आवास छोड़कर लंबी दूरी तक भागने के लिए मजबूर हुए। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए करे आवेदन। Jharkhand के सरकारी एवं अनुदानित माध्यमिक स्कूलों में पढ़ने वाले पाँच हज़ार होनहार छात्र छात्राओं को अब हर साल मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति दी जाएगी। इस छात्रवृत्ति योजना के लिए प्रत्येक वर्ष पाँच हज़ार विद्यार्थियों का चयन प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। बता दें, Jharkhand academy council JAC board द्वारा आयोजित होने वाली इस परीक्षा में कक्षा आठ उत्तीर्ण विद्यार्थी शामिल होंगे। इस प्रतियोगिता परीक्षा में निर्धारित अंक लाने वाले पाँच हज़ार विद्यार्थियों को कक्षा नौ से बारहवीं तक की पढ़ाई के लिए प्रत्येक वर्ष बारह हज़ार रुपये छात्रवृत्ति के रूप में प्रदान की जाएगी। जेईई मेंस एग्जाम 21 अप्रैल से शुरू। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने जेईई मेंस 2022 परीक्षा को एक बार फिर से आगे बढ़ाया है। यह परीक्षा पहले चरण में 21 अप्रैल से शुरू हो रही है। भले ही आप जेईई मेंस 2022 परीक्षा की तैयारी में जोर शोर से जुटे हैं, लेकिन अगले एक महीने के लिए आपकी योजनाओं में थोड़ा बहुत बदलाव करने से आपको जेईई परीक्षा पैटर्न के अनुसार तैयारी करने में मदद मिलेगी। बता दें, जेईई का पहला सत्र अप्रैल में होगा। जेईई मेंस परीक्षा 2022 21 अप्रैल 2022 से 4 मई 2022 तक आयोजित की जाएगी। छात्रों को जेईई मेंस परीक्षा की तैयारी करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। कामगार छात्र भी बनवा सकते हैं e shram card. श्रम कार्ड बनवाने के लिए इन दिनों असंगठित क्षेत्र के लोगों में होड़ मची है। बता दें, हर कोई e shram card बनवाना चाहता है ताकि उसे सरकारी योजना का लाभ मिल सके।
केंद्र सरकार ने कामगारों को पेंशन और बीमा से आच्छादित करने के लिए e shram card की अवधारणा को धरातल पर उतारा है। बताया गया है कि श्रमिकों को बेरोजगारों का आंकड़ा जुटाने, उन्हें सरकार की योजना का लाभ देने के लिए ही सरकार ने ई श्रम पोर्टल की शुरुआत की है। श्रम कार्ड बनवाने के लिए अनपढ़, दिहाड़ी मजदूर, किसान और कुछ छात्र भी आवेदन कर सकते हैं। ई श्रम पोर्टल पर दी गई जानकारी के मुताबिक अब तक 27 करोड़ से अधिक लोगों ने श्रमिक कार्ड पाने के लिए रजिस्ट्रेशन किया है, जिसमें सबसे अधिक उत्तर प्रदेश राज्य के लोग ने श्रम कार्ड बनवाए हैं। दूसरे राज्यों में श्रम कार्ड बनवाने की गति धीमी है। बता दें, e shram card से मिलने वाले लाभ में उत्तर प्रदेश सरकार e shram card वाले कामगारों के खाते में हर महीने पाँच सौ रुपये दे रही है। वहीं e shram card रखने वाले कामगारों को दो लाख रुपए का बीमा कवर बिना किसी प्रीमियम के भुगतान के लिए दिया जाता है। वहीं e shram card रखने वाले श्रमिकों को सभी सरकारी योजनाओं का लाभ दिया जाता है। Jharkhand में कोरोना के पाँच नए मरीज मिले हैं। Jharkhand में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के 24 मरीज स्वस्थ हुए हैं, जबकि राज्य में कोरोना के पाँच नए मरीज भी मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार Ranchi जिले से तीन, बोकारो से एक और पूर्वी सिंहभूम जिले से एक नए कोरोना मरीज मिले हैं। वहीं राज्य में कुल कोरोना मरीजों की संख्या चार लाख पैंतीस हज़ार बाईस हो गई है और दो करोड़ चौदह लाख सत्रह हज़ार छः सौ निन्यानवे सैंपल की जांच की गई। राज्य में एक सौ अड़तालीस सक्रिय मामले बचे हैं। कोरोना से राज्य में अब तक चार लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ चौंसठ मरीज ठीक हुए हैं। हालांकि राज्य में तिरपन सौ पंद्रह मरीज की मौत अब तक कोरोना से हुई है। वहीं राज्य में कोरोना के सक्रिय एक सौ अड़तालीस में से सबसे अधिक मामले चौरासी Ranchi में हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.